हेलो फ्रेंग्स डेली हे टिप्स में आपका स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए राये हैं एक ऐसा महत्वुपूर्ण टॉपिक जिसके प्रयूप से आप के सारे भीमारियों से बस सकते हैं जी हां वो टॉपिक है फ्रेंड्स कलाउंजी का तेल के जी हां आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं आपको किस दरहां से बिनाना है घर पर कलाउंची का तेल और सारी बताओंगे इसके फायरे जी हां विससे तो फ्रेंड्स अकसर जबी हमें कोई भी स्वास से संब्दित कोई भी प्रॉब्लम आती हो तो हम तु तो कहना है क्या फ्रेंड्स जी हां आप हम पर यकीन करें इस तेल के प्रयोग करके आप कहीं सारी बीमारियों से बिस सकते हैं जी हां विससे दोस्तों सोडियम कैल्शियम और ऐरें से भरपूर कलाउंची का तेल कहें दहां की दावाया मनाने के लिए इस्तिमाल क्या चाता है साथ ही आपको बता दें की कलाउंची खाने से भी आप कहीं सारी बीमारियों से बिस सकते हैं लेकिन फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको इसके तेल के फायदों के बारे में बताने ही चुआ रहे हैं जी हां कार्बोहाइडवेड, प्रटाशियम, फाइबर, व आपने भूचन में कलाउंची का तेल इस्तिमाल करके कई सारे प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए आज किस वीडियो में चांते हैं कलाउंची के तेल से दूर होने वाली समस्क्याओं के बारे में वीडियो को आगे बढने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिया गया सब्सक्राइब बटन है आप उस पर क्लिक कर दीजिए और साथ ही बला आइकान को भी क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी सबी लेटेस की अब्डेट्स मिल सकें इसके फाइदों से पहले सबसे पहले में आपको बताऊंगी आपको घर पर के सहाँ से बनाना है कलॉंजी का तेल इसके लिए आप सबसे पहले 250 ग्राम कलॉंजी भीज़कर 2 लीटर पानी में उपा लीछे उबलते उबलते जब यह केवल एक लीटर पानी रहे जाए तो इससे धना होनी देशे कलॉंजी को पानी में करने पर इसका तेल निकार कर पानी के अउपर टे तेरने लगता है जी हाँ, इसके लिए आप सबसे पहले सिर पर 20 मिन तक नीम्बू के हैर से मसाज करें और फिर सूप चाने पर बालों को अच्छी तरहां से धूली छे इसके बाद फ्रेंट्स आप कलोंची का तेल बालों में लगा कर इसे अच्छी से सूपने दीछे अब फिर आप अपने बालों को धोली छे अब पंदा दिनों तक लगाता है इस तरहां से इस तेल का इस्तिमाल करने से बालों के गिनने की समस्किया दूर्ब हो जाती है और साथ या आपके बाल घने और चमकदार भी बनते हैं इसी दिए फ्रेंग्स अगर आपको हेर लॉस यानि की हेर फॉल की प्रॉबलम हो तो ऐसे में आप इस उपाई को जुरूर फाय करें आपके बालों का गिनना कम हो जाएगा दोस्तों इसका दूपसरा फाइदा है गंज्रेपन के लिए कलाउंजी के राख को आप इसके तेल में मिलाकर अपने गज्जे पर माली जगा पर लगाकर माली श्यानि की मसाज करेंगे तो इससे कुछी दिनों में आपके नए बाल उगने लगेंगे लेकिन फ्रेंट्स आपको इस प्रेयोग के दोरान धहर यानि की सबर की अवेश्रिकता होती है जी हां इस उपाय के रिजल्स दिखने में आपको थोड़ा समय लगता है लेकिन फ्रेंट्स नए बाल उगाते हैं यानि की आपको गंजेपन की समस्या से चुटकावा मिल जाएगा जी हां इस के लावा कलोंजी ओईल ओलिव ओईल और साती महरी वोडर को मिलागा हलका सा गर्म करिए अब आप इस मिश्ण को थंडा होने दीचे थंडा होने के बाल आप इसका अस्तेमाल हेर पैक की तरहा करें और सुपनी पर बाल अच्छे से धोलीचे जी हां फ्रेंट्स हफते में एक बार इस उपाय का अस्तेमाल करने से आपके गंजेपन की समस्या दूर हो जाएगी मिसाज करें और रोज सुपह आप गुन्यूने पानी के चमच में कलाउंची तेल और साथी एक चमच शहर मिलाकर सेविन करें इससे दमा रोग क्यानिक की आस्थमा में काफी आरा मिलता है और आप हमेशा के लिए हिल्डी हो जाओगी इसका नेक्स्ट वाला फाइदा है पाइल्स यानिकी बावासीर के रोग में है फैदेमिन जीहाँ इसके लिए आप कलाउंची के तेल को नारियल पानी में मिलाकर 15-20 दिनों तक पिएं इससे आपकी पाइल्स यानिकी बावासीर की समस्क्या जरसे खत्म हो जाएगी दोस्तों आंखों के लिए है फैदेमिन जीहाँ धूनला दिखना, मोत्या बिंग आना, आंखों से पानी आना, लालपन और साती आंखों में दर्थ को दूर कने के लिए कलाउंची के तेल में गाचर का जूस मिला कर पिएं इससे आपकी ये सभी प्रॉब्लम्स दूर हो ज दोस्तों कलाउंची देल से घटा है अपना वजन, जीहाँ, मुटापा घटाने में कलाउंची देल काफी ज्यादा फैदेमिन है, इसके लिए आप एक चमच कलाउंची के देल गुनूने पानी के साथ सेविन करें, इससे आपका वजन कम होगा और आपकी बोड़ी बनीग और साथी कफ की समस्किया जरसे मितने में काफी वज़ा मिलता है, इसलिए फ्रेंड्स अगर आपको खांस या फे कफ की समस्किया है, तो ऐसे में आपी सुपाय को ज़रूर प्राय करें, दोस्तों गाटिया रोग में हैं फैदीमिन, जीहाँ, कलाउंची के तेल में लहसू की समस्किया दूर हो जाएगी, दोस्तों कमर का दर्द और सरदर्द में हैं फैदीमिन, कलाउंची के तेल को हरका गर्म करके जहां दर्द हो, वहां मसाज करें, और एक चमर्च का तेल दिन में तीन बार सीवन करें, पंदा दिनों में ही आपके कमर का दर्द हमेशा के कुछी दिनों में आपका सिर्दत पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, फ्रेंट्स पुरुष के गुपत रोग में हैं फैदीमिन, जीहां, स्वपन दोष नपुन सकता जैसे रोगों में एक कप सेप का रस में आदा चमर्च तेल मिला कर दिन में दो बार 21 दिन तक पियें, सा पेट में केड़े होने पर कलाउंची पीसकर सबजी और दूत के साथ मातर दो से तीन बार सीवन कनी से पेट के केड़े खत्म हो जाते हैं, जल्दी फाइदे के लिए आप कलाउंची तेल सबजी पक्वान में भी इस्तिमाल करें, इससे आपके पेट के कीड़े हमिशा के लिए खत्म हो जाएंगे और दोबारा कभी भी नहीं होंगे। इनों तक रोज अपने फेस पर सेप का सिरका मलें, और फिल कलाउंची के तेल से अपनी फेस की अच्छी रहा से मालिश करें, इससे सफेद दाग में चाहेंगे। फ्रेंड्स कलाउंची ओल से अपने मेमोरी पावर को बढ़ाएं। जी हाँ, इस तेल की मदद से मेमोरी पावर को बढ़ाया जा सकता है। जैसे कि फ्रेंड्स मास्तिशक की शक्ती और एकागरता को बढ़ाने के लिए आप 10 क्राम पुदीनी के पते और आधा चमच कलाउंची तेल को पानी में मिला कर उबा लिए। और आप इस मिश्रन का सीवन करें। जी हाँ फ्रेंड्स सकरात्म परिणाम प्राप्त करने के लिए आप दिन में दो बाल 20-25 दिन तक आप इस मिश्रन का सीवन करें। इस के लावा फ्रेंड्स आप चाय पीते समय एक चाय की प्याली में एक बड़ी चमच कलाउंची का तेल डाल का पिए। इसके आपका मन शान्थ होता है और साती तना भी कम होता है। So friends, आज किस वीड़ियो में आपनी चानलिया है आपको किस लहां से घर पर बनाना है कलाउंची का तेल। और साती आपनी चानलिया है के फायदे। जी हाँ, इसलिए आप भी कलांची के तेल का इस्तेमाग करें और अपने आपको बनाएं हेल्ड एंफिट